हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का फिर से आपके अपने वाले चैनल Ambition Academy पर। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो परसेंटेज के कुछ और क्वेश्चन पे आगे। अब तक हमने चुनाव दो प्रत्याशियों के बीच में लड़ा था, अब इस क्वेश्चन में तीन प्रत्याशी आ जाते हैं। कह रहा है कि एक चुनाव में तीन प्रत्याशी थे, ए बी सी और ए बी और सी, सॉरी। ए प्रत्याशी को कुल मतों का 19% मिलता है। ये कह रहा है कि तीन प्रत्याशी खड़े हैं ए बी और सी। ए को कितना मिलता है? 19%। बी को 55% मिला, बी को कितना मिला? 55%। और शेष मत जो बचे हैं वो किसको मिले? सी को। तो 19 और 55 को अगर हम ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 74। तो 74 में से देखा जाए 100 में से 74 हटा दे तो 26% किसके रहे हमारे? सी को। अब जीतने वाला प्रत्याशी अट्ठावन हज़ार मतों से चुनाव जीत जाता है, तो कुल कितने मत डाले गए? कुल मीन्स हमें जो मत निकालने वो कितने, 100% कितने रहे। ठीक है, हमेशा याद रखना प्रत्याशी कितने भी खड़े हों, तीन हो या चार, हार जीत वो रहेगा जो फर्स्ट नंबर पर उसके जस्ट सेकंड वाले को हारा हुआ बोला जाता है। जीतने वाले ने 55% लिए तो हारने वाले के कितने रह गए? 26%। तो मतलब इन दोनों में जो हार जीत का डिफरेंस है वो कितने परसेंट का है? ये हो जाएगा आपका 29%। कितना? 29%। अगर जीतने वाले ने 29% फालतू लिए हैं वो किसके बराबर है हमारे? अट्ठावन हज़ार के। तो बताइए उस चुनाव में 100% कितना था? ये अट्ठावन हज़ार गुना 100 बटे कितना हो जाएगा? उनतीस। उनतीस से ये सीधा दो बार, तीन जीरो तो ये यहाँ से और दो जीरो पीछे वाली, तो कितने? 2 लाख मत थे उस चुनाव में। ठीक है, कितने मत? 2 लाख। देखिए नेक्स्ट टाइप, देखिए इस तरीका का क्वेश्चन है, कह रहा है एक व्यक्ति की आय बावन सौ रुपये है, यदि तीन हज़ार रुपये हमारे टैक्स फ्री हों और यदि आय कर की दर 3% वार्षिक हो तो फाइंड हिज नेट इनकम। ये आय वाले क्वेश्चन है, इनकम है और इनकम टैक्स है। ये कह रहा है अगर किसी व्यक्ति की आय बावन सौ रुपया है, ठीक है, तो बावन सौ रुपया पे टैक्स नहीं है, वो कह रहा है सीधा सीधा कि तीन हज़ार तक तो टैक्स फ्री है। इस बावन सौ में जो तीन हज़ार रुपये हैं उन पे तो कोई टैक्स होना ही नहीं है, तो उसका टैक्स कितने पे लगेगा? बाईस सौ रुपये पे। और बाईस सौ रुपये पे भी कितना लगेगा? तीन परसेंट सालाना। तो दो जीरो से दो जीरो, ये क्या रह जाएगा? छियासठ रुपया। मीन्स बाईस सौ रुपये पे जो साल का टैक्स है वो कितना? छियासठ सौ। तो नेट इनकम कितनी होगी? जो बावन सौ रुपया है उसमें से अगर हम छियासठ सौ निकाल दें तो ये हो जाएगी हमारी क्या? नेट इनकम। आए समझ? पाँच हज़ार एक सौ चौंतीस। इस तरीका के क्वेश्चन को करने का यही अप्रोच होता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट टाइप, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है एक व्यक्ति की इनकम है वो छः हज़ार रुपये बढ़ जाती है और जो इनकम टैक्स रेट है वो अट्ठारह परसेंट से घटकर पंद्रह परसेंट हो जाता है। और ये भी कह रहा है कि दोनों केसेस में जो आयकर है वो पच्चीस परसेंट कितनी है, फ्री है आय। तो फाइंड हिज इनिशियल इनकम और फाइनल इनकम। अगर इनिशियल फाइनल कोई एक निकाले दोनों एक साथ निकल जाएंगे। ठीक है, जैसे मान लेते हैं ए उसकी इनिशियल इनकम है और बी उसकी क्या है, फाइनल इनकम।
अब, अब ए पे टैक्स नहीं लगा है, वो सीधा सीधा कह रहा है कि दोनों केसेस में, ये पहला केसेस है ये बाद का है, दोनों केसेस में 25% हमारा टैक्स फ्री है। 25% तो सीधा सीधा कितने पे लगेगा हमारा टैक्स, 75% पे। आए समझ? तो इधर भी कितने पे लगेगा, 75% पे, ये 75 हो जाएगा, ठीक है। अब ये कह रहा है कि जो पहले था वो कितना था, 18%, पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था हमारा 18%, बाद में कितना हो गया वो 15%। तो दोनों में रेशो चेक कर लेते हैं, देखिए कैसे करते हैं, सीधा सीधा करेंगे, यहाँ से 100 से 100 गया और देखा जाए तो ये भी ही गया, और क्या रह गया, 3 से ये 6 बार और 3 से ये 5 बार, तो ये क्या हो जाएगा A into six ratio B into five. तो ए रेशियो बी क्या हो जाएगा, फाइव रेशियो सिक्स, ए का रेशियो फाइव और बी के लिए क्या सिक्स। ये फाइव रेशियो सिक्स का मतलब ये है, अ, सिक्स, ये ए और ये बी, ठीक है। मतलब ये कह रहा पहले इनकम कितनी थी, तीन सॉरी पाँच, अब कितनी हो गई छः, तो कितनी बड़ी यहाँ से एक, एक हमारे कितने के बराबर है 6000 के, तो पाँच कितना होगा छः पंजे तीस, ठीक है। तो कह रहा है ये तो हमारी क्या हो जाएगी इनिशियल इनकम। अगर इसी में अगर कोई फाइनल पूछे तो कितना हो जाएगा, छः कितना हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर देंगे, मतलब बाद वाली इनकम कितनी है फाइनल 36,000। आया समझ? देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए अगर इस तरीका का क्वेश्चन आ जाए तो क्या करते हैं, कह रहा है कोई दो संख्या है, कोई दो संख्या तीसरी संख्या से 26% और 5% अधिक है। मान लें हमने दो संख्या, तीन संख्या मान ली ए बी, ये तीसरी है, तो इसको अगर हम अपने आप में 100 मान लें तो ये कह रहा है पहली उससे 26% अधिक है तो वो कितनी हो जाएगी 126, दूसरी उससे 5% अधिक है तो ये कितनी हो जाएगी 105, क्योंकि इन दोनों की कंपैरिजन इसके साथ हुई है। अब आगे कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या का कितने परसेंट है, जो पहली वाली संख्या है इसकी कंपैरिजन दूसरी वाली संख्या से कर रहे हैं तो कंपैरिजन जिसके साथ होती है वो होगा नीचे। ये कितने परसेंट है इंटू हंड्रेड, इक्कीस से ये 5 बार और 21 से ये 6 बार सीधा सीधा, और ये 5 से कितनी बार 20 बार, तो 20 छिक्का 120% क्या हो जाएगा इसका आंसर। आई होप कि मेरे द्वारा ये दो चार क्वेश्चन जो भी हमने कराई हैं इससे मिली हुई जानकारी आपको समझ आई होगी, और अगर समझ आई गई है तो वीडियो को हमारी को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और साथ के साथ कमेंट्स भी करेंगे।